नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप? आशा करता हूं आप बहुत अच्छे हैं और अपना और अपने परिवार का बहुत अच्छे से ध्यान रख रहे हैं। आगे बढ़ने से पहले दोस्तों, अगर आपने मेरा चैनल अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो फिर क्या किया दोस्तों, जाइए ना मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए ना, पैसा थोड़ी लगता है इस काम का। तो दोस्तों, आज के वीडियो में हम ये देखेंगे कि आप हंगरी का टूरिस्ट वीज़ा कैसे अप्लाई कर सकते हैं। तो वीडियो को अंत तक देखिएगा दोस्तों, और एक बात क्लैरिफाई कर दूं कि मैं कोई इमिग्रेशन कंसल्टेंट या गवर्नमेंट बॉडी नहीं हूं, तो अगर आप इस वीडियो से कुछ ले रहे हैं तो अपने रिस्क पर ले रहे हैं। तो दोस्तों, हंगरी शेंजन जोन का पार्ट है, तो आपको एक शेंजन वीज़ा होना चाहिए जिससे कि आप वहाँ ट्रैवल कर सकते हैं। यूरोपियन यूनियन में आता है। तो अगर आप यूरोपियन यूनियन से हैं या आप ऐसे देश से हैं जिनको शेंजन वीज़ा नहीं चाहिए तो तो कोई प्रॉब्लम ही नहीं है। लेकिन अगर आप ऐसे जगह से हैं जहाँ जिसको चाहिए तो आपको शेंजन वीज़ा अप्लाई करना पड़ता है। तो हम वही देखेंगे कि आप ये कैसे कर सकते हो। तो आप जिस लोकेशन पर हो आपको उस लोकेशन के हिसाब से करना पड़ेगा। जैसे मान लीजिए आप इंडिया में हैं, तो आपके सामने मैंने embassy of Hungary New Delhi की साइट खोली है। यहाँ पे कंसुलर इंफॉर्मेशन में जाइए, यहाँ पर शॉर्ट टर्म स्टे है नॉट एक्सीडिंग 90 डेज, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए कि आ, इंडिया में जो दो हैं उनके ऑफिस, एक embassy of Hungary New Delhi में है और एक कंसुलेट जनरल मुंबई में है। तो इंडिया की इन स्टेट से जो आते हैं, जैसे दिल्ली, राजस्थान, मध्य प्रदेश, हिमाचल प्रदेश, झारखंड, पंजाब, यहाँ पर लिस्ट है पूरी, या फिर बांग्लादेश के लोग हुए, नेपाल, श्रीलंका, मालदीव या भूटान के लोग हुए, ये लोग यहाँ दिल्ली में अप्लाई कर सकते हैं। बाकी जो इंडिया के स्टेट्स है जैसे महाराष्ट्र, केरला, तमिलनाडु, गुजरात, गोवा, कर्नाटका, आंध्र प्रदेश, दमन दीव, नागर हवेली, वो यहाँ मुंबई में अप्लाई करेंगे। तो इसका मतलब ये नहीं है कि आप सीधा से उठ के चले जाओ वहाँ अप्लाई करने के लिए। अप्लाई करने का एक प्रोसेस है और वो प्रोसेस आपको वीएफएस ग्लोबल के थ्रू करना है, ठीक है। तो वीएफएस ग्लोबल के लिंक यहाँ पे दी हुई है, इसको आप ओपन करेंगे तो चार स्टेप में होता है। पहले आप अप्लाई करोगे, अपॉइंटमेंट बुक करोगे और फिर वहाँ पे जाके जाओगे, फिर आपको मिल जाता है। तो चलिए शुरू करते हैं। जैसे मैंने कहा, वीज़ा आइडेंटिफाई करो कौन सी चाहिए, एप्लीकेशन स्टार्ट करो, अपॉइंटमेंट बुक करो, पे करो, विजिट करो, सबमिट करो, और उसके बाद अगर मिल जाए आपको तो आप वेल एंड गुड हो। तो पहले स्टेप से शुरू करते हैं दोस्तों, वीज़ा टाइप में जाते हैं। तो हम शॉर्ट स्टे के लिए जा रहे हैं, ठीक है। तो हम यहाँ टूरिज्म करेंगे, टूरिस्ट। वीज़ा फ़ी देखते हैं। तो एडल्ट के लिए ये फ़ी है, बट इसके ऊपर और भी चार्जेस लगते हैं। जैसे अगर आपको बायोमेट्रिक्स लगा तो उसका फ़ी देना पड़ेगा आपको, कुरियर फैसिलिटी ली तो वो, एसएमएस ली तो उसका, जो भी आपको उस हिसाब से। और उनका एक सर्विस चार्ज है जो आपको देना ही पड़ता है।
वो भी है, ठीक है। उसके बाद डॉक्यूमेंट्स क्या क्या चाहिए, बहुत इंपॉर्टेंट है। ऐसे तो उन्होंने यहाँ पे लिस्ट देके रखी हुई है, लेकिन नीचे में एक चेकलिस्ट भी दी है जिससे आपको काफ़ी मदद मिलेगी। एप्लीकेशन फॉर्म चाहिए, एक रिसेंट पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ चाहिए वाइट बैकग्राउंड में इस हिसाब साइज पे। ट्रैवल डॉक्यूमेंट में मिनिमम थ्री मंथ का स्टे होना चाहिए, वैलिडिटी होना चाहिए आपका इंटेंडेड स्टे के बाद, ठीक है। कम से कम दो ब्लैंक पेज होने चाहिए। ट्रैवल एजेंसी प्रीपेड होना चाहिए अगर आप अ, अ, अगर आप उनके थ्रू जा रहे हैं। अगर आप इंडिविजुअल विजिट कर रहे हो तो रिजर्वेशन जो एकोमोडेशन जो कि होटल है वो है। सैलरी स्लिप पिछले तीन महीने की अगर एप्लीकेबल है तो, detailed bank loan account last तीन महीने का बैंक स्टेटमेंट, पेंशन स्लिप पिछले तीन महीने की जो भी आपको केस में एप्लीकेबल है, सर्टिफिकेट और रजिस्ट्रेशन अगर आप सेल्फ एम्प्लॉयड हो तो माइनर्स के लिए कुछ और है, और ट्रैवलर आइटिनरी चाहिए, और ओवरसीज ट्रैवल मेडिकल इंश्योरेंस जो कि सारे शेंजन कंट्री में वैलिड हो और मिनिमम थर्टी थाउजेंड यूरो इक्विवेलेंट की हो, ठीक है। तो वो आपको यहाँ से काफ़ी मदद मिलेगी। अब आगे चलते हैं, फोटो स्पेसिफिकेशन हमने देख लिया, कितनी पुरानी हो सकती है कितनी नहीं, और कैसे एक्सेप्टेबल है। तो जनरली आप किसी प्रोफेशनल फोटोग्राफर्स के पास जाओगे तो उन लोग को ये पहले से ही पता रहता है और वो लोग उस हिसाब से फोटो लेते हैं। एप्लीकेशन फॉर्म अब आपकी ज्यूरिडिक्शन पे डिपेंड करता है। अगर आप मुंबई में हो तो आ, कुछ एडिशनल है, डिक्लेरेशन फॉर्मेट और डिक्लेरेशन भी है, ठीक है। तो वीज़ा एप्लीकेशन फॉर्म है ये, सैंपल ऑथराइजेशन लेटर ये दिल्ली वालों के लिए, ये मुंबई के लिए, डिक्लेरेशन फॉर्मेट ये सब देख लेते हैं क्या क्या है, और फॉर्म भी देखते हैं दिल्ली का। चलिए, ये तो हमने देख लिया। बायोमेट्रिक सबमिशन का डिक्लेरेशन है, ये सब भी है, ठीक है। ठीक है, ये दिल्ली वालों का फॉर्म है। Surname, first name, date birth, nationality, civil status, national identification number, passport details.
आपका बर्थ का इंफॉर्मेशन, ये सब, purpose of journey, additional purpose, कहाँ पर आप जाओगे, बायोमेट्रिक्स दिए कि नहीं, कितनी एंट्री चाहिए, कहाँ पर रुकोगे, एड्रेस, एकोमोडेशन, अगर आपको कोई ऑर्गेनाइजेशन इनवाइट करे तो उसका इंफॉर्मेशन, आप अपना खर्चा कैसे उठाओगे, वो सब और लास्ट में सिग्नेचर करना है। तो इस तरह से आप आसानी से ये कर सकते हो। तो वीडियो को अंदर देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों। चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you.